बाहियो और बहनों, मोधी का पूरा फोकस किसान, नौजवान, नारी शक्ती और गरीब के ससक्ति करण पर है। शेतकारी समाज ने मोधी के दस साल भी देखे हैं, इससे पहले कॉंग्रेस राष्ट्रवादी के भी दसकों का राज देखा है। और तब करशी मंत्री थो, यही महाराष्ट्र कही थे, लेकिन तब कॉंग्रेस और इंडिय गाड़ी ने आपकी कोई चिंता नहीं की। आज पी एम किसान सम्मान निदी के बारा हजार रुपिय हर साल यहां हर किसान परिवार को मिलते हैं। यानि आने वाले पांच साल में कम से कम साथ हजार रुपिय हर किसान को मिलना तय है। पहले एक पैसा भी मिलता था क्या। मैं मानता हूँ मेरे किसान भाई बैन मोदी को कभी भी भूलेंगे नहीं। कॉंग्रेस के राज में किसानों के लिए जूठे पैकेज गोशित होते था। कोई किसान बता दे क्या आपको इन पैकेज में से एक रुपिया भी मिलता था। साथियों मोदी किसान हित को हमेशा सर्वोपरी रखता है। नाशीक और ये छेत्र तो प्याज और अंगूर की खेती के लिए प्रसिद्ध है। ये हमारी सरकार है जिसने पहली बार प्याज का बफर बनाने की व्यवस्ता शुरू की। पहले के सरकारों में ऐसी कोई व्यवस्ता ही नहीं थी। हमने पीछले सिजन में साथ लाग मेट्रिक टन प्याज किसानों से खरीदा है। अब फिर सरकार पाँच लाग मेट्रिक टन का बफर तैयार करने में जुटी हुई है। बीजेपी एंडिये सरकार के प्रयासों के वज़े से दस साल में प्याज का एक्सपोर्ट 35 प्रतिशत बढ़ा है। अभी दस दिन पहले ही प्याज निर्याद पर लगे बेन को हटा दिया गया। पिछले दस दिनों में 22,000 मेट्रिक टन से ज़़ा प्याज का निर्याद हो चुका है। सरकार आपरेशन ग्रीन के जरिये प्याज के ट्रांस्पोर्टेशन पर भी सबसीड़ी दे रही है। अब इस मीशन को फिर से लागू किया जा रहा है। इसी तरह यहाँ जो ट्रस्टर्ड डेवलप्लेंट प्लान बना है। उसका फाइदा हमारे अंगूर के किसानों को होगा। साथियों, जन कल्याण की ऐसी ही गरजियों को पुरा करने के लिए डिन्डोरी से बहन भारती पवार जी और नासिख से सीव से ना के हमारे साथि हैमंद गोर से जी को भारी मतों से विज़ई बनाना है।